थराली विकास खंड में कोरोना वैक्सिनेशन की रफ़तार अपसुस्त होते दिखाई दे रही हैं बीते एक हफ़ते से युवा वैक्सिनेशन के लिए सेंटर के चक्कर काट रहे हैं बीती आठ जुलाई को कोविड वैक्सिन की 500 डोस थराली सामुदाएक स्वास्त केंदर को मिली थी जिसमें से कोविड शील्ड की अधिकांस डोस पैतालिस प्लस आयू वर्ग के लोगों को दूसरी डोच के रूप में लगाई गई सामुदा एक स्वास्त कें धराली में वैक्सिन लगाने पहुँचे व्यक्ति ने बताया कि वो तीसरी बार वैक्सिन लगाने अस्पताल पहुँचे लेकिन आज भी उन्हें मायुस घर लोटना पड़ा तो वही vaccination के लिए पहुँचे एक और व्यक्ती ने बताया कि लंबे समय से slot book करने पर कभी slot खाली ही नहीं मिले और अब vaccine की कमी के चलते पिछले एक हफते से slot website पर देखी नहीं रहे हैं जिसके चलते उन्हें कोरोना की पहली डोज तक नहीं लग सकी है अब जब slot book करा रहे तो slot book हुए नहीं और अब जब slot book हो गए हैं तो यहां पे राली CSC में vaccine नहीं है एक अप्टे से बता रहे हैं आप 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 किती बाट राई थे slot के लिए वहीं इस पूरे मामले पर सामुदाएक स्वास्त केंद्र थराली के चिकसा प्रभार इनवनित चौदरी का कहना है कि vaccine की demand भीजी गई है और नई vaccine की खेप आने पर ही युवावर्ग को कोरोना vaccine का टीका लगाया जा सकेगा जो आपरी वह था हमारा आठारी को सेशन हुआ था इसके बाद से अभी आज सेशन हुआ है अभी 45 प्लस का सेशन हुआ है सवाद 365 के लिए थरारी से गिरिस चंदोला की रिपोर्ट कि अभी युवावर्ट